कि यो पीपल गुड मॉर्निंग गुड आफ्टून जो जब वीडियो देख रहा हूं सब के लिए कैसे हैं सब लोग बैटे एक बार फिर से स्वागत है आप सब का हमारे नहीं लेक्षर में आज की क्लास के अंदर हम लोग जो है वो डिसकस करने वाले हमारा पेपर नमबर टू कोवर्स का यूनिट नमबर सिक्स जिसका नाम है एच्चरेम उमन रिसोर्स मैनेजमेंट उसका सेकिंड पार्ट बैसिकलिए जो यूनिट नमबर सिक्स है उसके तीन पार्ट इनवोल्ड है एक आपका ओबी और्गेशन एक आपका HRM और एक आपका क्या मैनेजमेंट तो हम लोग जो है वो अभी तक मैनेजमेंट को पूरा रिवाइस कर चुके हमने मैनेजमेंट को जो है वो छे चेप्टर के नदर डिवाइड के था मैनेजमेंट के सिलेबस को और वो छे के चेप्टर हम लोग रिवाइस कर च हो human source management की तो HRM के syllabus को हम लोगों ने जो है वो कितने 11 chapters के अंदर डिवाइड गिया हुगा है अगर हम बात करते हैं यह दिखिए का पहला chapter आपका human source management क्या है फिर HRP फिर recruitment selection tending development succession planning compensation management job evaluation incentive plan and fringe benefit performance appraisal collective bargaining and worker participation in the management तो अगर हम बात कर दे हैं तो टोटर मिला नहीं ऐसा हम नहीं करेंगे हम पहले तसली से एक से लेके 5 chapter revise करेंगे और next class के अंदर हम जो है वो 6 से लेके 11 chapter को जो है वो क्या करेंगे revise करेंगे ओके हाँ जी तो बिना किसी देरी के आईए हम लोग शुरुआत करते हैं हमारे आज के इस lecture को तो लेक्चर के अंदर शुरुआत करेंगे हमारे फर्स चेप्टर से जिसका नाम है human resource management इसको शुरू करने से में छोटी सी information आपको मैं देना चाहूंगा exam date जो है वो अनौन्स हो गई है तो commerce वालों का जवा 17 अक्तूबर को 17 अक्तूबर को जो है वो commerce का पेपर है दो शिफ्ट के अंदर जो है वो पेपर होगा तो आप अकोर्डिंग लिए आप देखते रहिएगा ठेके ना एंटेनेट के साइट को विजिट करते रहिएगा जब भी वैसे तो जैसी अपने एडिमिट काड आएंगे तो उसके लिए मैं नोटिफाई कर दूँ आप लोगों को लेकि फिर भी आप भी आपने तरफ से वो विजिट करते रहिएगा क्योंकि अगर आपका इधर उधर अगर कहीं भाहर आवे गया तो उसके लिए पहले से प्लैनिंग कर पाओ हाँ जी और दूसरा अभी भी एक महीना पूरा पड़ा है एक्जाम के लिए तो आप पूरा प्रिपेर हो जाएए अभी से भी अभी भी अगर प्रिपेर हो जाएंगे तो भी आपको बहुत सारी चीज़ा आप कर सकते हैं आप सब कुछ नहीं कर सकते बड़ बहुत कुछ कर सकते हैं तो प्लीज अभी भी जो है कोई लेट नहीं हुए अभी भी तैयारी के लिए आपके बास में एडिक्टो टाइम अवेलेबल है तो आप काम करें और सब कुछ बहुत अच्छा होगा हाँ जी चलो हम लोग शुरुआत करते हैं सबसे पहरा जो हमारा आता है वो है HRM Human Resource Management जो बेसिकली क्या है तो अगर हम बात करेंगे HRM का तो HRM बेसिकली क्या होता है HRM के अंदर हम लोग जो है वो क्या करते है HRM जो है वो एक आर्ट है HRM बेसिकली हम बोलते है करके देंगे उसके लिए हमारे दोरा और हमारे अच्चरे में difficult एक अर्ट है Human Source Manager जो है वो Human Source Management का काम करता है जिसके अंदर वो क्या करता है जो Talent Pool है उसको क्या करता है तो उसके लिए हमारे दोरा जो activity प्रफों की जाती है human resource manager के दोरा जो activity perform की जाती है that is known as human resource management तो ये question आ सकते हैं आपका कि HRM क्या तो आप ये ध्यान रखिएगा HRM जो हो basically लिख है it is an art ये एक art क्या करने का procure करने का procure बोले तो acquire करने का develop करने का and maintain करने का किसको a competent workforce को ताकि achieve किया जा सके the goal of the organization in an effective and efficient manner सकोप के अंदर क्या क्या थे सर HRM के स्कोप एचर्म का सो स्कोप जो बहुत ही क्या वाइडर रहे लेकिन इसको हमने तीन पार्ट में डिवाइड क्या हुआ है एक आता जी इसके कौन सा personal aspect एक कौन सा welfare और एक कौन सा maintain करने का काम करते हैं आप HRM के feature के अगर बात करते हैं तो feature के नाम पर आपके पास सबसे पहले जो आता है HRM is concerned with the employees both as individual as a group HRM के अंदर हम दोनों की बात करते हैं चाहे individual employee की बात करो चाहे उनके group की बात कर लो दोनों के दोनों के अंदर चर्चा की जाती है HRM के अंदर हम लोग क्या करते है human source को develop करने का काम करते है HRM सभी level को cover करता है चाहे वो किसी भी level का employee है चाहे वो skilled है चाहे वो unskilled है top level पे, middle level पे, lower level पे चाहे कोई भी है आगे यह apply होता है कि all the organization में, पूरे world के जितने भी organization है, हर organization basically human source planning का काम करती है चाहे वो profit organization है चाहे वो NPO है, not for profit organization है वो भी human source को manage करने का काम करती है HRM जो है वो कहाए continuous function है, मलब never ending function है, परवेसी तो ही है और साथ में never ending है क्योंकि यह लगातार चलते रहता है ऐसा नहीं है कि आपने एक ही बार employees को recruit किया और आपका काम खतम होगया, बाई साब recruit करने के बाद में उसका selection आपने कर लिया, उसको आपने introduce करवा दिया, काम सोब दिया, उसके बाद continue आपको performance को उसके appraise करते रहना होता है उसके बेसर आपको routine में उसको train करना होता है, तो यह जो है वो कोई ऐसा नहीं है कि one shot के अंदर ऐसा नहीं होगा, इसके अंदर बहुत सरे steps होते हैं, और वो कभी भी एक बार में नहीं होंगे, आपको routine के अंदर वो करने होते हैं, आगे फिर बोलता है HRM के अंदर basically क्या है, HRM जो है वो responsibility किसका all the line managers का and function है किसका staff manager in an organization, okay HRM is concerned mostly with managing the human source at the work, जो काम के अपर जो आपके human source लगे हुई है, तो उनको manage करना basically part है, इसका human source management का, ठीक है जी, यह normal सी एक बात हो गया था, अब अगर बात करता हूं मैं किसका function का, तो मैंने आपको करवाया था, HRM human resource management को उन करता है, sir human source management करने का का काम होता है, human resource manager का, और human source manager basically organization के अंदर दो तरह के function को perform करता है, one is a managerial function, another one is a operative function, सबसे पहले अगर बात करेंगे managerial function का, तो उसके अंदर वो management related activities को perform करता है, like आपका planning हो गया, organizing हो गया, directing, controlling, यह सब आएगा, और अगर बात करूंगा operative function का, यहां से question आ सकता है, कुछ function दे देगा और basically जो है, वो 5-6 तरह के function होते हैं, तो इन 6 में से वो किसका part है, यह आपको करके जाना पड़ेगा, तो basically जो इसके अंदर function आते हैं, वो है सबसे पहले का procurement, operative function के अंदर, जो human resource manager है, वो क्या करता है, procurement का मनलब क्या होता है, यह employees को acquire करना या उनको hire करना, एक बार आपने hire क लिए, दिन उसके बाद में क्या किया जाएगा, उनको develop करने का काम गये जाता है, अब hiring के अंदर सब कुछ आ जाएगा, recruitment, selection, induction तक का का काम आपका hiring में आ गया, procurement में आ गया, इसके बाद आप क्या करते हो, इसके अंदर आपर training हो गया, development हो यह सब आएगा, फिर आप उनको motivate भी करोगे, उनको compensate भी करोगे, ताकि लोग जब वो inspire हो, then उसके बाद में हम उनको maintain भी करके रखते हैं, उनको protect भी करते हैं, ठेक है, कोई भी अगर माली जो कोई problem है, तो उससे उनको बचाने का काम भी करते हैं, फिर integration भी करते हैं, मतलब यह है कि हम organization के goal और employees के personal goal है, उ HR manager के द्वारा जो function perform किये जाते हैं, उनको basically तो दो category में divide किया गया, one is the managerial, another one is the operator, और operative function के अंदर एक HR manager जो है, वो 6 तरह की activities को perform करते हैं, और उन 6 के अंदर बहुत सारी over activity आएंगी, okay, हाँ जी, चलो जी, सबसे पहले पढ़ते हैं, हम लोग कौन सा managerial, इसमें तो सिजा करेगा, फिर directing, उनको supervise करना, उनको guide करना, वो directing के अंदर आएगा, ये सारे keyword आपको मैंने highlight करवा रहे हैं, तो ध्यान लखिएगा, उनको revise करते रहिएगा, ठीक है, तो जो आपको मैंने book दी थी ना, जो book आपके पास में है, उसको बस आप खोल के बैठे, और जो keywords है, उ Operative के अंदर सबसे पहले जो काम आ रहे है, वो है procurement, procurement का मलब क्या होता है, human resource को क्या करना, hire करना, जिसके अंदर basically hiring people का काम किया जाता है, इसके अंदर आएगा सबसे पहले क्या job का analysis, job analysis के अंदर हम लोग जो है, वो job के बारे में information collect करते हैं, ठीक है, एक specific job के लिए जो है, उसके operations है, क्या उसकी responsibilities है, वो हम देखते हैं, फिर है human source की planning करना, adequate number को हम decide करते हैं, कितने manpower के अपने requirement है, उसके पहले से हम decide करते हैं, फिर human resource के बारे में आपने जब planning कर लिए, आपको मालूम हो गया, क्योंकि human source planning में हम ये देखते हैं, कितने manpower है, कितने की जुरूरत ह और जो deficiency है, उसको कैसे acquire करेंगा, अब उसको deficiency को पूरा करने के लिए, like मान लीजिए, आपको human source demand जो है, आपकी organization में बहुत है, 20 employees की, जबकि supply जो है, वो only 17 employees की है, तो 3 को लगाना पड़ेगा, तो लगाने के लिए आप क्या करते हैं, recruitment का का काम करोगे, फिर recruitment के अंदरा majority लोगों को बुलाओगे, कि आप आईए, और हमारे यहां पर जो है, अपना test दूस दीजिए, यह सब, फिर आप क्या करते हो, उनमें से कुछ को select करते हो, ठीक है, recruitment जो की positive basically function है, और selection एक negative function है, selection करने की बात आप उनको क्या करोगे, जोब पर लेके जाओगे, उसको बोलता क्या induction करवाना, और फिर है क्या internal mobility, अगर एक employee को जो है, उसकी requirement दूसरी department में है, तो उसको हम वहाँ पर क्या करते हैं, शिफ्टिंग करते हैं, वो सब आएगा किसके अंदर आपके development function में, development के अंदर employee के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसको develop करने के लिए, हम उसके लिए training क काम करते हैं, training उसको हम provide करते हैं, ठीक है, उसका हम executive development का भी काम करते हैं, ये पूरा का पूरा chapter number 4 के अंदर भी हम पढ़ेंगे, उसकी credit planning भी करते हैं कि आगे वो किस-किस path पर जा सकता है, किस-किस post पर वो जा सकता है, उसके लिए हम पहले से succession development management होगे, इस सब हम करते हैं और फिर human source को develop करने का भी काम करते हैं, इसके बाद में third function है, जो HR manager perform करता है, that is known as motivation, motivation और compensation के अंदर वो basically क्या करते हैं, employee को motivate करता है, with the intrinsic and the extrinsic benefits के use से, intrinsic and extrinsic rewards तो है, वो उसको देखे और उनको क्या करते हैं, उसको motivate करने का काम करते हैं, इसके अंदर आएगा क्या सबसे जोब डिजाइन, जोब डिजाइन के अंदर basically देखा जाता है कि जो काम है, जो एक concern जो task है, जो काम है, उसके क्या उसके अंदर task रहेगा और क्या उसकी responsibility है, उसको बोलते हैं हम क्या job design, फिर आएगा जी आपका work scheduling, work scheduling के अंदर basically हम लोग जो है, वो क्या करते हैं, काम को schedule क करने के लिए shorter work period होगा, टाइम दे देंगे, work at home दे दिया, यह सबाइगा आपका work scheduling में, उसका time time motivate भी करेंगे, फिर job का evaluation करेंगे, मलब कि एक concern job की क्या उकात है, मलब जो जो है, एक concern जो एक post उसकी क्या उकात है, organization के अंदर ठीक है, उसकी work check करेंगे, फिर employee की performance को भी time to time appraise करेंगे, उसके performance की base पर कई बार हम लोग क्या करते हैं, decide करते हैं कि एक employee को जो हो क्या payment करना चाहिए, जिसको बोलता है compensation management, और फिर उसको अलगला incentives और benefits भी हम provide करने का काम करते है, इसके बाद जो fourth function है, HR manager जो perform करता है, that is the maintenance, maintenance के अंदर एक HR manager जो है, employees को maintain करने का काम कर थेक है, उनको protect करता है और उनको preserve करने का काम करता है, ठीक है, उनको बचाने का काम करता है, ठीक है, उनका welfare का काम करता है, जिसके अंदर वो क्या करता है, जैसे उनके health and safety standards को maintain करवाएगा, ठीक है, employee welfare की activities जो है, perform करवाएगा, like housing होगा, transportation हो गया, यह सब benefits भी integration function के अंदर HR manager जो है, वो क्या करता है, he tried to integrate the goal of the organization with the employee aspiration through various employee oriented program, like redressing grievance हो गया, promptly, ठीक है, अब यह अभी पढ़ते हैं, सबसे पहला है, grievance redressal, grievance redressal का मलब क्या है, अगर कोई employee की शिकायत है, तो उसका timely basis पर जो है, वो निवारण होना चाहिए, अगर time पे employee की शिकायत को अ agency के लिए जो है, यह एक force होती है, ठीक है, जो एक individual को जो या group को जो है, इसमें आप उसको force करते हैं, कि वो आपके जो rules है, उनको obedient करें, ठीक है, फिर team work की भावना जो हो, उनके अंदर क्या करना, जागरित करना, क्योंकि isolate, आपको भी मालूम है, कि management के अंदर isolation में कोभी क काम नहीं होगा, आपको जो है, क्योंकि एक organization तभी जीती है, जब group के efforts लगते हैं, ठीक है न, तो उनको team work के लिए आप क्या प्रेडित करते हो, फिर collective bargaining भी की जाती है, अगर माले लोग किसी एक मुद्दे पर आ करके, जो है, वो union में और इसमें कोई, जैसे माले जी किसी wages इसको ले करके, या work hours को ले करके, कोई बात हो गई है, कोई आपस में, जो है, वो confliction हो गया, या आपस में, उनका आमना सामना हो गया, confrontation हो गया, तो उसको निप्टाने के लिए, basically हम क्या करते हैं, collective bargaining का भी काम करते हैं, फिर employee का participation, empowerment, ये सब BC के अंदर आएगा, ये पूर industrial relation को जो है, वो क्या करते हैं, हम maintain करते हैं, ताकि हमारे organization बिना interruption के चलती रहे, इसके बाद emerging issues के अंदर, basically HR manager क्या करते है, personal record maintain करता है, time to time पे जो अलगलग personal है, organization के अंदर काम करने वाले जो लोग है, उनके record maintain करता है, फिर human resource की क्या करता है, वो audit भी करता है, time to time पे वो check भी करता है, ठीक है, जो की program से हमने चला रहे है, HR human source के लिए, क्या वो exactly work भी करें नहीं करें, और कर को deviation है, तो उसके उपर check लगाया जाता है, फिर human resource research भी करता है, research के अंदर वो अलग है, policies, practice को employ करते है, then human source का accounting भी करता है, कि एक concern जो human source asset जो है हमारी, तो उसकी value क्या है हमारी organization के लिए, वो HR, HR, IS का भी काम करता है, human source information system का भी काम करता है, इसके अंदर HR का data जो है, उसको क्या database maintain किया जता है, stress and counseling की activity को भी perform करता है, and international human source management के अंदर भी वो deal करता है, कि international level पे HR को manage करने की कौन सी practices चल लिए, तो उनके साथ अपने activities को integrate करने का का काम करता है, इस हमारी के दोरान हमारा main emphasis था, वो था किसके उपर welfare management पे और paternalistic practices, जो paternalistic practices होती है, हमारी जो पुरानी जो traditional, उसी के ओपर हमारा main काम होता था, और जो इसके अंदर HR manager था, वो क्या भूमिका नहीं बाता था, ऐसे welfare administrator या policeman की भूमिका नहीं बाता था, ये थोड़ा ध्यान द करने पर, ठेक है, ये job जो थी, वो कौन सी थी, वो administrative nature की job थी, फिर 1960 से आपको मैंने लिखवाई भी था, 1960 से 90 के दोरान जो है, जो हमारा जो काम था, वो था किसके उपर, organization के efficiency and effectiveness के उपर, human resource and human values, aspiration, dignity and usefulness के उपर, फिर 1990 से 2000 के दोरान हमारा जो main focus था, वो था किसके उपर, incremental productivity gain through the human asset, और फिर आज की डिटमेंट चल लड़ा है, वो क्या चल आपका, जैसे course cutting हो गया, quality improvement हो गया, ये सब, तो इसके उपर, अपना main emphasis, आपको मैंने बोला था, ये क्रेम कर लीजिएगा, ठेक है, इसके बात है, role of HR manager, HR manager क्या function perform करता है, तो वो हमने पढ़ लिया, दो त सबसे पहला आएका administrative, administrative role के अंदर HR manager basically क्या करता है, वो policy maker का काम करेगा, ठेक है, मला वो policy बनाने का काम करता है, HR manager जो है, वो क्या करेगा, policy बनाएगा, अच्छा, फिर वो administrative expert के तोर पे काम करेगा, बोले तो जैसे record keeping हो गया, ये सब activity perform करेगा, as an advisor के तोर पे भी काम करेग counselor के भी activity perform करेगा, welfare officer की भूमिका भी निवाएगा, legal consentant के को तोर पे भी काम करेगा, operationally के अंदर वो basically जो है, वो tactical activities को निवाने का काम करेगा, जैसे वो recruiter बनेगा, ठेक है, recruiter मतलब नए ने बंदों को ले किया आएगा, फिर उनका trainer भी बनेगा, उनको train करने का काम भी करे तो यह सब काम जो है वो है, आपके किस के अंदर, operational role के अंदर, आपको नाम नाम जो है वो जनलियात करो, एक एक लाइन याद कर लीजेगा बस, इसके बाद last जो है, वो है कौन सा strategic role, strategic role के अंदर आप नाम पर जाजएगा, जैसे strategy बनाना, basically क्या हो ना, strategy बनाना, तो strategy बना organization चाहती है, उसको पूरा करवाने का काम करेगा, और employees का जो resistant है, उसको खतम करने का काम करेगा, दूसरा यह strategic partner के तोर पे भी काम करेगा, तो यह सब जो है, वो booming का निवाएगा, कोन आपका HR manager, इस chapter के अंदर जो याद करने वाली बात है, एक तो वो है कि HR, humor source management क्या होता है definition, then उसके बाद में उसके functions कौन कौन से हैं, तो दो तरह के वो देख लिया, फिर उसके बाद में जो दूसरा function उसके अंदर वो क्या क्या काम करेगा, वो आमने देख लिया, और फिर हमने यह देखा, कि यह role क्या है, तो role के नाम पके आपके तीन तरह के role है, OK, हान जी sir, च कि इसकी limitation क्या सबसे पहले अगर बात करते है HRP का HRP बोल तो human source planning का तो HRP basically क्या है HRP एक ऐसी activity human source की planning करना जिसके अंदर हम क्या करते है हम यह बोलता है right personal right number जो है हमारे पास हम available होना चाहिए तो उसके लिए जो activity perform की जाते है that is the HRP पढ़ते है एक बार HRP definition क्या बोलता है HRP is essentially the process यह process है of getting the जिसमें हम क्या करते है get करते है right number of qualified people into the right job at the right time so that an organization can meet its objective ताकि organization अपने objective को fulfill कर सके तो उसके लिए right logo right job पे right logo को क्या करना employee करना data is known as the human source planning दुबारा बोलता है HRP is essentially the process HRP एक ऐसा process है जिसमें हम क्या करते है getting the right number of qualified people right number of qualified people जो qualified people है उनके right number उन्चे ना तो ज्यादा होना अच्छी ना ही कम अगर ज्यादा होंगे तो वो settled हो जाएंगे ठीक है ना जिससे organization के उपर भार पढ़ जाएगा कम है तो फिर scar city वहां भी पंगा हो जाएगा क्योंकि काम ही पूरा नहीं हो पाएगा तो राइट नंबर होना चीए किसका राइट नंबर qualified people का into the किस पे राइट जोब पे और एट राइट ताइम ताकि organization can meet its objective तागि organization अपने objective को accomplish कर सके तो उसके लिए हम लोग करते हैं कि HRP HR human source planning it is a system of matching the supply यह basically system में जिसके अंदर क्या किया जाता है मैच किया जाता है कि इसको supply of people को with the hide or search with opening of the organization expect over a given time frame जिसके अंदर हम क्या करता है supply को demand के साथ में मैच करने का काम करते हैं और अगर deviation होती है अगर जादा है उनको निकालने का का करते हैं तो यह सब आता है किसके अंदर आपकी human source planning के अंदर future के अगर बात करता है तो HRP देखो planning पास के लिए future के लिए future के लिए that is known as the forward looking HRP जो है वो forward looking HRP जो है organization की need के हिसाब से जो उनके साथ मैच करती है HRP जो है वो क्या proactive approach है इसका महलब क्या कि कोई काम के होने से पहले ही हम जो है उसके लिए निर्णन ले ले लेते हैं महलब किसी चीज जो future के अंदर हो नहीं है कोई भी काम तो future में होना उसके लिए आज हम decision ले लेते हैं और it get the qualified people at the right time okay HRP में जो है हम लोग जो क्या करते हैं कुछ questions का answer डूनते हैं वो क्या सबसे पहला how many employees do we need in terms of number अपने को कितने बंदों की requirement है दोसरा what are we looking हम को जो है जो बंदे चाहिए जो employees अपने को चाहिए उनमें क्या necessary KSA knowledge skill ability होने चाहिए के ऐसे वर्ड दिहान रखेंगा डिटीजों से knowledge skill and ability इसके बात में where do we need the employee अपने को कहां पर employee चाहिए किस department के अंदर उसकी location हो गया चाहर बता रहे हैं सबसे पहले हम यह क्या करते हैं forecasting करते हैं forecasting करना personal requirement कितने लोगों की requirement है कितने लोग चाहिए अपने को तो उसकी forecasting करना यह यह करते हैं दूसरा कोप फिद्धा changes changes के साथ में अपने आपको कोप अप करने का काम करते है existing manpower productivity जो है उसको भी आम देखने का काम करते हैं कितने अपने हमारे पास manpower available है and promote करते हैं employee को in the systematic manner अब HRP जो आपके दौरा की जाती है human source planning job करते हैं उसकी importance क्या क्यों करते हैं क्यों जरूरी है सबसे पहला reservoir of talent talent का एक pool बनाने के लिए अगर मानलो HRP नहीं किया जाएगा तो जिस time पे employees की requirement होगी उस time आपको qualified people मिलेंगे ही नहीं तो वो दिक्कत हो जाएगी तो इसलिए हम पहले से उनका एक pool बनागे चलते है ठीक है तो reservoir maintain करने के लिए हम लोग human source का planning करते हैं दूसरा prepare people for the future लोगों को पहले से ही future में मतलब यह है कि future के अंदर अगर मानलो करते हैं फिर हम जो है वो supply का analysis करते हैं फिर manpower का gap निकालते हैं और लास्ने हम क्या करते है फॉर्मेट करते है एचर प्लैन तो एक तो यह सकता है कि human resource planning जो है उसके step बताईए क्या तो step के नंबर पर पहले पहले तो यह आ गया forecasting करना कि इसका demand का भी कितने human manpower का requirement है दूसर नंबर पर क्या होता है कि prepare करना manpower supply जिसके अंदर हम क्या करते है supply का forecasting करते हैं कितने existing person हमारे पास available है ठीक है इसके बाद आप क्या करते हो तीसरे नंबर पर जो है वो आप करते हो क्या gap जो है उसको निकालते हो determine करते हो कि manpower gap और उसके बाद में फिर क्या करोगे gap आपने निकाल लिए देन उसके base पर आप जो है वो HR plan को क्या करते हो फोर्म लेट करते हो ओके हाँ जी सर तो आईए शुरुआ से हम देखते हैं एक बाद जल्दी से सबसे पहले नंबर पर जो है आजाओ आजाओ आजा कितने manpower की जूर्त पड़ेगी तो उसको कई सारे factor affect करते हैं अब वो कौन-कौन से है सबसे पहले है जी आपका external changes मतलब manpower क्यों चाहिए आपको ठेक है कितने manpower की और क्यों चाहिए तो उसके लिए कुछ factor है जो आपके लिए एक आप यह कह सकते हो कि वह factor आपके लिए एक deciding factor है ठीक है जिनके बेस्पर आप deciding करते होगे इतने लोगों की जूरत है और इस लिए जूरत है सबसे पहले नंबर पर आएगा जी क्या आपका external challenges के लिए ठीक है आपका economic development अगर country में economic development होगा तो फिर क्या होगा तो इसके लिए एक्सेस manpower की requirement है दूसरा political legal social technical changes अगर ह हो रहे हैं अगर वो changes हमारे favor में जिससे मारा काम बढ़ेगा तो HR की requirement जादा होगी फिर इसके competition अगर competition बढ़ रहे मान लेजिए तो उसके इसके अंदर basically क्या है कि आप अपनी course को कम करते हो तो HR को क्या करोगा हटा होगे ठेक है और competition का में आपके monopoly है तो काम को और भी बढ रेक कर लेंगी तो फिर क्या करोगे आप चटनी करोगे उनको lay off कर दोगे या उनको existing HR जो human source है उसको क्या retrench कर दोगे फिर workforce sector भी आपके कुछ होते हैं like retirement कितने लोग छोड़ के जा रहे हैं resign करें यह सब उसके बेस पर भी आप जो है prediction करते हो कि इतने इतने लोग हमारे छ इतने लोगों के जूरती आप इतना काम होगा उसके उसके उसको बेस बना कि कितने लोगों की और requirement है तो वह आप डिसाइड करते हो फिर कुछ आपके बस mathematical model है कुछ computer model है ठीक है इनके बेस पर आप लोग जो है वह exact कितने महन पावर की requirement हो decide करते हो फिर आएगा आपका workforce analysis आप जो है इसके बेस पर अब आप क्या करोगे जी तीन काम करते हो एक करते हो workforce analysis कितने बंदों की जूरत है work load analysis काम को देखते हो भी कितना काम है और उसके बेसे क्या करते हो जोब का analysis करते हो जोब analysis के अंदर आप यह देखते हो कि एक concern जो जो है तो उसको पूरा करने के लिए क्या required knowledge or skill की requirement है तो वो सब देखते हो जब आपने एक बार decide कर लिया कि कितने manpower की requirement है demand forecasting कर लिया अब आप क्या करते हो supply forecasting करते हो इसमें आप prepare करते हो manpower का inventory आप बनाने का काम करते हो जिसमें आप क्या करते हो internal label supply ठेक है इंटरनल यह आप कितनी labor को जो है वो ले के क्या सकते हो जो पोस्ट है उनके लिए ठेक है तो internal labor के अंदर आप क्या क्या करोगे जैसे ट्रांसफर हो गया प्रोमोशन हो गया new recruit employees हो गया recall हो गया तो इनको आप आके लगा सकते हो यह आप करोगे फिर इनके लिए भी आप forecasting technique है आपके बास में मलब की concern supply को मैंने देखन है ठेक है तो उसके लिए भी आप लोग जो हो टेबल बनाते हो कुछ अपनी ठेक है मलब आपको फोरकास्टिंग करने टेक्निक है सबसे पहला होता है स्टाफिंग टेबल स्टाफिंग टेबल के अंदर आप बेसिकली जो हो क्या करते हो जितने भी number of employee आपके पास में आज अलग लग जोब के उपर है उनका पर एक प्रोफाइल बना होगा जिसको बोलते हैं आप लोग क्या स्टाफिंग टेबल उन से रेकिट नेसेसरी इंफोर्मेशन को आप वहां पर क्या करते हो लिखते हो फिर आप मार्क आप एनलिसी बनाते हो इसमें जो हिस्तोरिकल लेट है बेसिकली आपका प्रोमोशन का ट्रांसफर का उसको यूस किया जाता है फ्यूचर की रिकॉर्मेंट को पता लगाने के लिए उसके लिए हम लोग बनते हैं मार्क आप एनलिसी फिर आपका स्किल इन्वेंटरी भी हम करते हैं इसका मलब यह है कि इसके अंदर हम असेस्म की जुरुत थी इतने हमारे पास वेलीबल हैं आप आप बीच में ड review निंगालते हैं ड review को बोलते हैं ड perseverance करना manpower gap manpower gap अप यहाँ पर क्या करोगे manpower gap का मलब यह कि कितने demand है ठेक है जो आपके demand है यह demand है जी यह आपके supply है ठेक है मालो demand है 100 की supply है 80 की तो gap जो आगे वो कितने का गया 20 इसको बोलते है आप लोग क्या यह है जी आपके additional number जो अपने को क्या है requirement additional number needed यह अपने को इतने बंदे चाहिए आप उसको लाने के लिए आप लोग जो है वो क्या करते है एचर प्लैन बनाते हो तो फोर्स अंबर पर क्या है क्या है एचर प्लैन सबसे पहले इसमें बताया जाता है कि कितने number और टाइप ओफ पीपल के अपने को ख्या requirement है रिडेप्लोइमेंट लगाते हो रिडेप्लोइमेंट प्लैन के अंदर आपके एक्जिस्टिंग जो आपके उसी को निजो पर लेकर जाते हो रिडेंटेंट प्लैन और और लिए जैसे को कम करने के लिए वह सब रिडेंशन हो गया इसके बाद मैं आएगा जिए पिर आपका लिएचेशन आपने जब दिक्कत आते हो घकत है किसके पहले दिक्कत है कि कि एकुरेट डेटा अपने को हम जो है वो कभी नहीं निकाल पाते हो आप यह बोलता है जिसके बेस्वर कर लेंगे बाइस आप वो ट्रेंड पिछला बोल रहे हैं ना क्या प्रियल के अंदर वो हो या ना आप पिछले ट्रेंड तो यह बोला था कि इतने इतने जो है वो सब्सक्राइब करने के लिए आपको लोवर लेवल और अपर लेवल दोनों का सपोर्ट चीए और वह मिलना कई बार मुश्किल होता है और सबसे में बात इसके अंदर क्वालिटी आसपेट को जो है वो क्या किया गया इगनोर क्योंकि आपने देखा कि बस यह बात कर रहे ह चाहिए नंबर और कितने हैं वह भी नंबर कितनी कमी है वह भी एक नंबर और उसको कैसे पूरा करेंगे तो यहां पर क्वालिटी की बात नहीं करा कि कि किस क्वालिटी के अपने को मैन पावर की रिक्वार्मेंट है उसकी यहां पर चर्चा नहीं किया इसलिए बोलता है यह अलिए नंबर गेम के बात करते हैं अब बात करते हैं नंबर थुड़ी करने के लिए आप क्षा जो हां K क्षी वह बॉलोगे तो वह प्रेक्वास ने काम करवाता है तो क्या एक linking function है ठीक है जिस्वे हम क्या क्या है bringing together those with vacancy जिनकी मतलब हम क्या है दो लोगों को आपस मिलाने का काम करते हैं जिनको जोब चाहिए और जिनको जोब जोब जिनको बंदो की जूरत है उन जिसको बंदों की है और वो बंदे जिनको जोब की चुर्ता उन्तों मिलाने के लिए जो एक्टिवटी परफॉर्म की जाते हैं सिख कर रिस्पॉन अब जो फीचर है इसके फीचर के नाप पर सबसे पहले है क्या है Locate the Attractive Talent हम जो है वो क्या करते है सबसे पहले Locate करते हैं जो आपका Recruitment के अंदर हम क्या करते हैं हम ढूनने का काम करते है Attractive Talent को फिर एक Linking Process है फिर ये एक Positive Process है जिसके अंदर नएने लोगों को लाने का काम करते हैं उनको निकालते नहीं है उन नएने लोगों को insist कियाता है कि आप जो हमको क्या करो अप्लाई करो जोब के लिए और यह एक बहुत ही वाइटल function है प्रोसेस के अंदर सबसे पहले हम क्या करते हैं हम identify करते है नबर कितने लोगों के जूरत है और कहां से उनको क्या करना पूरा करना है फिर पब्लिसाइज करते हैं जोब डिटेल को ठेक है बई जोब डिटेल आपने निकालते है इतने जोब के हमको क्या है सकते हो फिर एवेलुट करते हैं रिक्रूटमेंट के एफर्स को एड दी एंड में आपने उनको लगाया तो लगाने के बाद आप अपने रिक्रूटमेंट लाच फिर उनको से कहेता हैं रिक्रूटमेंट की जाता है क्रेक्ट करने के लार्ज टेल पूलू को और selection क्याता है to the right candidate from the applicant possessing the relevant qualification आगे recruitment जो है उसका nature के it encourage large number of qualified job seeker to apply for the job opening और selection में क्या यह prevent करता है entry of the unsuitable candidate for job opening in an organization recruitment जो है वो क्या यह recruiter की obligation है basically क्या it is just an invitation to the prospective job seeker there is no agreement यहाँ पर job seeker में और recruiting company के बीच में कोई agreement नहीं होता है लेकि selection के अंदर उनमे agreement होता है एक company जो job दे रही है वो basically agreement करती है employee उसके prospective person के साथ में कि हम आपको क्या गरे है job दे रहे हैं तो बोलता है selection result in the contract of service between the recruiting company and the selected employee okay अब आता है जी sources sources के अगर मैं बात करता हूं तो source के नाम पर हमारे पास में दो तरह के source है एक है हमारे internal और एक है कौन से external ठीक है जी सबसे पहले हम बात करेंगे क्या इंटरल सोर्स का इसके melody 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 आप देख लीजिए अरे एक मिट के हाजी आईए अब सबसे पहले नंबर पर जो आता है वह जी promotion promotion के अंदर basically promotion जो है वो क्या होता है movement of an employee from lower to higher level promotion में lower level से higher level पे लेके जाते है और जो आपका transfer होता है उसके अंदर क्या होता है it involves lateral movement एक ही level पे के ऊपर जो एक person जो है वो रहता है which is the same grade from one job to another एक उदर जो पोस्टिंग जो बिडिंग जो पोस्टिंग अंदर जो बिडिंग अंदर basically क्या करती है organization जिसको नई पोस्ट जहां पर वेकेंट होई है तो वो क्या करते है कि एक आपका company के अंदर ही ठीक है notice board होगा वहाँ पर बता देंगे यह job हमारी क्या वेक करता हूं यह external है company के बाहर बाहर का जो company के अंदर employees काम करते हैं तो उनके को रिष्टेदार या उनके को रिलेटिव जो basically company जो है वो कई पर की यह चाहती है कि देखो बाहर के unknown person को लेका हैंगे इससे बेटर यह है कि जो employees काम करें तो उन्हीं को बोल देते हैं कि तुमारा अगर कोई बाहर बंदू है तो उसको अब ले आईए तो उसके लिए company को ना तो advertisement करने ही जूरता है और फिर दूसरा जो है वो थोड़े reliable लोग भी होते हैं क्योंकि उनके पीछे जो है वो लोग हमारे पास में existing काम कर रहे हैं तो अगर वही अपने किसी बाहर बंदू को लिए आएंगी ठीक है तो उसको बोलते हैं आप लोग के employee रेफल थोड़ ध्यान रखिएगा इसके बाद आपके कुछ आएंगे जी direct method जिसके अंदर आपका आगया सबसे पहला कौन सा आपका campus recruitment जिसके अंदर कंपनी जो है अगर नए बंदों को ले के आने के लिए कंपनी जो है वो क्या करती है वो जाती है कहां पर विसिकली campus के अंदर जैसे मालोग college के अंदर जो फाइनलियर के students है तो उनके interview लेने के लिए तो उसको बोलते है campus recruitment फिर indirect के अंदर आएगा आपका advertisement इश्टियार निकाल देना कि हमको इतने से बंदों की जूरत है उस तरीके से भी आप employees को जो है वो रिक जूर कर सकते हो थर्ड पार्टी मैंसरी के अंदर आएगा आपका जैसे private employment search firms होती है बहुत सारी खुली होती है employment exchange बोलते है जो private employment exchange है तो उनके पास भी database होता फिर आपका gate hiring अगर आपका काम जो है वो basically मानलों की blue collar employees वाला काम होता है जो factory के अंदर काम करने वाले तो उसके लिए आपकी gate hiring भी होती है जैसे मानलों की आप सुबह सुबह क्या कुछ employees जो है कुछ लोग जो है वो company के factory gate पे आ जाएंगे ठीक है factory gate पे आ जाएंगे तो उन मेंसे जो आएंगे तो उनको क्या करते हैं एक दिन के लिए लिया आते हैं तो इसको बोलते हैं एंटरेट रिकूट्मेंट वह सबसे पहले नेंबर पर क्या तो तुम्हारा आठ गंटे का डूटी है तो तुम क्या करो दस गंटे देना शुरू कर दो इसमें कि आपको भारवाल लोगों को बुलाने की जुरूत नहीं रहेगी डेटिसनों ते ओवर टाइम अगर आपको सड़न इंक्रीजन रहा लिए तो नहीं होते है फेर के प्लाइग से नर्सिंग को कॉश्म दिया क्रते हैं नर्शीस को जो है, वो होस्पिटल क्या करते हैं, ये ठेकर ले काते हैं, तो अदस तारी अगर मेरा कोरश्व को अगर मेरा कॉर कम्बिटेंस के लिए थे जिब हो रही है, तो मैं क्या कर偶ू का करूँगा, तो उसको बोलते हैं आउट्सोर्सिंग मैं लाए हमने अपना काम किसी दूसरी अजनसी को सोब दिया कि तुम करके देता हूं को यह ठेक है इसके लाबा जो नएया चल रहा है वो है एंप्लोई ब्रेंडिंग employee branding के अंदर company जो बड़ी-बड़ी company है वो क्या करती है वो दूसरे लोगों को invite करने के लिए क्या अपने employees को अच्छे च्पर्स देती है जिससे दूसरी कंपनी के employees भी हमारी तरफ जो वो क्या करेगा टाटा के किसी इंजीनिर से बात करेगा और बोलेगा कि जी आपकी वह सली किया टाटा की अजीनिर बोला मेरी सली का यहां पर 3,00,00 पर मद तो बोलेगा एक कामगुर्ण आप हमारे पास मारजाओ हम आपको जो देंगे 6.500 लागर पर मन और एक्ज़ फेसडी हैं इसको बोलता ईडिंग रेड़ मार देना ठेके ना इसको बोलता बोलते पोचनग रेड्यिंग जब आपने लोगों को क्या क्रें रिकूट कर लिए है बहुत सारा करते हैं जैसे HRP के अंदर आपने जो हो क्या identify किया था कि कितने employment need है job analysis किया था define जो फिर आपने job analysis के अंदर define किया कितने क्या qualification चाहिए और recruitment के अंदर आपने बंदों को क्या कर लिया बुला लिया अब selection के अंदर आप क्या करोगे यह process है of picking the individual при got hello, hiking, data, knowledge and the requisite experience ऐसे लोगों को select करना अब हम क्या करेंगे ऐसे लोगों सिलेक्ट करेंगे जिन के बस relevant qualification है added required experience और उन लोगों को अब क्या करेंगे अब select करने का काम करेंगे ज़ब आप employees को क्या करते हो select करते तो उसके लिए आपका में प्रूब प्रोसेस से वो step को आपको follow करना होता है step के नाम पर सबसे पहले नंबर पर जो आपके पास ही आ रहे हैं वह हे क्या जी हारिन सबसे पहले आप क्या करोगा ह sentiments फ्हेर को application blank फिर selection test होंगे फिर उसके बेश पर सबसे पहले है रिसेप्षन होगा जैसे कोई एंप्लोई जैसे कोई परसन लिए उसना अप्लाइए किया था ठेकिए जब आए तो आप उसको क्या करोगे सबसे गएक कुंकि क्या है अब अगर आपके वह वेकंसी फिल हो गए तो भी आप उनको यह बोला जी अभी तो एक बार फिल हो गया लेकिन आप ना एक चार जो वह हैं या फिर जो हमारे एक डिपार्टमेंट है तो उनसे आप करते रहें कि जैसे खाली होगा कोई वेकंसी तो हम आपको जरूर बुलाएंगे रिसेप्शन के बाद आप उनको क्या करेंगे स्क्रीनिंग इंट्रियू करें अगर बहुत सारे लोग आगे तो आ वह सही क्या करते हो तो उसके लिए हम जो है क्या करते हैं जिसके अंदर जो हमको लगता है कि जो फूटेबल के इंड़िट है उन्हीं को आगे प्रोसेस के अंदर लेगे और बाकियों को वहीं से टाटा बाई बाई बहुत देंगे उस फो में उनकी जो हमारे पास हुंका अब उनके बारे में बहुत सारी नोलिज हमारे पास आजाएगे लाइक उनकी एक ब्रीफ हिस्टी शीट बोल सकते हैं लाइक उनका बैक्ग्राउंड जो है वो क्या है उनका परसनल डेटा जो है उनका मेरिटल स्टेटस हो गया एजूकेशन डेटा हो गया यह सब डिकोर् बहुत सारे तरह के टेस्ट है सबसे पहले नंबर पर आया आपका इंटेलिजेंट टेस्ट के अंदर हम लोग यह देखते हैं कि क्या एक एंप्लोई जो है वो एलर्ट और कुक है या नहीं है शुरू से तो उसके लिए उसकी मेंटल अबिटी को टेस्क किया जाता है फिर उसका aptitude test देखते हैं जैसे clerical, mathematical जो है वो operations वो कर सकता है नहीं कर सकता तो clerical, mechanical, mathematical, in operations के लिए उसका aptitude test लेते हैं फिर होता है उसका personality test, personality test के अंदर जैसे अगर मानलो हम उसको ले के जाएंगे जैसे employee को मानलो अगर workplace पे ले के जाएं तो वो उसका वहां पे tolerant, trusting, outgoing, venture, some emotional, stable open to ideas, यह सब चीज़ों को test किया जाता है, फिर है उसका achievement test, achievement test के अंदर basically क्या है कि उसकी proficiency को चेक किया जाए, जैसे job जो है वो मानले जैसे typing की job है, तो वहां पे हम उससे क्या type करवागे देखेंगे, ठेक है, उसके बाद है simulation test, simulation test के अंदर employee को जो है, एक situation दी जाती है, ठ इसके अंदर हम basically उसकी क्या, graphology के अंदर उसकी handwriting जो है, उसको उसका भी test होता लग से, तो उसको बोलते हैं क्या graphology, फिर है polygraphic test, polygraphic test होता है basically क्या जैसे आपका light detector जिसको बोलते हैं, तो यह होगे जैसे security होती है, लाइक मानले जी अगर moody की security के में कुछ बंदे लगाने तो भाई वो इंटीग्रेटी वाले बंदे होने चाहिए, तो अब अगर उनमें कोई मानलो ऐसा मिला, जो moody कोई उड़ा देगा उसकी सूपारी ले ले तो फिर पंगा हो जाए नहीं जाएगा, तो उसके लिए test होता है polygraphic या light detector test, और एक होता है कौन सा integrity test, इंटीग्रे लेने वाला, वो कोई भी question बूच लेगा interview इसे, तो उसको बोलते है non-directive, और एक होता है कौन सा structure या directive, इसके अंदर पहले एक structure मेंडर होता है, यह कुछ questions है, यही उनी में से ही question को put up किया जाता है, इसके बाद आएगा कुछ आपके situational interview, इसके अंदर जो है वो क्या रहे जाते हैं, फिर stress interview, जैसे माल लो कि एक stress की situation में employee को डाला जाएगा, और देखा जाएगा कि anxiety create तो नहीं हो जाती है, उसको यह सब check करने के लिए, फिर group discussion, कि यह वो लोगों के साथ उसका वो विवार कैसा है, तो उसके लिए GD test कर वाए जाता है, फिर panel या board, इसके अंदर हेलो इफेट के अंदर के एक क्रेक्टर स्थिक के बेज़ जब हम एक employee को judge कर लेते हैं, उसको बोलते है, जो रिक्रूट करने वाला या select करने वाला जो बंदा होता है, तो कई बर क्या होता है कि वो lenient हो गया, उसका confidence, lack of confidence हो गया या फिर उसका money नहीं है, मान लिजी क्या क करने का rating देने का, तो वो क्या वो सबको एक जैसा ही जो है वो number देना शुरू कर देगा, उसको बहुत है, प्रोजेक्शन कई पर क्या होता है, कि हम जो है वो project कर जाते हैं, बहलाब वो एक interview जब अपनी quality उसमें देखना शुरू कर दे, candidate के अंदर की, और और फिर वो यह अगर मेरे जैसा है, तो वो सो select करेंगा, नहीं तो select नहीं करेंगा, तो उसको बोलते हैं क्या projection, और फिर तो है क्या stereotyping, stereotyping के अंदर बिसिक लिखे है, एक particular personality trait जो है, उसके base पर आप उसको judge करते हो, मतलब आपके माइन में psyche बनगी है, जैसे मानने जिसना example दिया, कि जो बि अब ये mistakes है, अब आपने test लिया, आपने interview लिया, उसके बाद अगर आपको लगता है, ये candidate suitable है, तो आप उसका क्या करोगे, कुछ cases में medical examination में करवाए जाता है, कि उसको कोई disease तो नहीं है, जो संक्रमीत हो जाए, जिससे और लोगों को भी नुक्सान हो जाए, तो उसका test क करवाया, test के बाद में फिर उसकी reference को चेक किया देता है, ठीक है, महला हम ये देखते हैं कि वो किन लोगों को जानता है, थोड़ा बहुत हम ये reference भी निकालते है, ठीक है, और at the end में हम क्या करते है, hiring decision लेते है, hiring decision आपने ले लिया, अब वहाँ पर organization जो है, वो उसको क्या skill की requirement है, ठीक है, तो उसके लिए हम लोग क्या करते है, हम competency को map करने का काम करते है, अब एक बंदा जिसके पास में वो skill है, और जो जिसको skill की requirement है, तो वहाँ पर उसको match करवाने के लिए हम लोग करते हैं कि competency mapping, ये एक term है, इसको एक बार reading कर लिजेगा, मैंने आपको करने के बाद में, अब आप क्या करोगे, वहाँ पर उसको जोब से introduce करवाऊगे, उसके लिए जो activity की जाते हैं, इंडक्शन या फिर क्या, orientation, तो यहाँ पर नया जो employee है, उसको organization की policy से, और organization के जो और existing employee है, उनके साथ में उसको क्या करवाने का, उसको introduce करवाने का काम गया हाँ जी, यह है जी आपका process किसका selection का, इसके बाद में अगला जो chapter आता है जी, वो है जी कौन सा आपका training and development, अब अगर बात करते हैं, training and development का, तो chapter number 4 के अंदर basically हम जो है वो देखेंगे training के methods को, ओके, हाँ जी, आप देखो आपने जो है, वो क्या किया, आपने recruitment किया था, फिर आपने selection किया, selection करने के बाद में employee company लगा दिया, अब उसको अगर को specific task सिखाना है, तो उसके लिए basically हम लोग जो है वो training की शुरुआत करते हैं, तो training जो है, वो basically क्या होता है, अगर हम बात करें training का, तो training का जो main aim होता है, वो क्या होता है, कि एक person को job related competencies के अंदर क्य क्या, अब यह क्या बोलता है, इसका basic क्या, after employee has been selected, एक पर अगर अपने employee को क्या अगर है, select कर दिया for the various position in the organization, तो training them for the specific task to which they have been assigned, assume great importance, it is true in many organization that before an employee is fitting into a harmonious working relationship with the employee, he has given the adequate training, कि जब भी हम किसी person को जो हो job पे लेके जा रहे हैं, तो उससे पहले आप उसको जो हो क्या देतो, adequate training तो training जो है, उसके कुछ feature तरक है, सबसे पहले training जो हो क्या करते है, increase करता है, knowledge and the skill for doing a particular job, training का जो main focus होता है, attention on the current job के उपर, training जो हो क्या concentrate करता है, individual employee को, और training का जो focus है, थोड़ा narrow होता है, एक concern, job के उपर ही बस उसका focus होता है, बागे चीदों को वो consider नहीं करता, and relatively permanent change लेक आते हैं किसके अंदर एक employee के behavior में, अच्छा जी, training में development में कुछ फरग है, development एक वाइड़ प्रोस्पेक्ट का, महला आप ना, इसको समझने के लिए यह देखिएगा, कि training जो है, वो की जाती है, किसके लिए, अगर हम बादगा training का, तो training जो हो हो रही है, आपके छोटे level क की लोगों के लिए, चलो, training जो हो क्या, मलब हूँ, सबसे पहला, तो training जो हो देते हैं, आपके को, non manager, personal, और development हो, manager, what training में क्या, उसमें technical, mechanical, operation की बारे में, knowledge, यह conceptual ideas के बारे, knowledge दियाती है, जबकि अगर बात करूँ, development का, तो हम पर theoretical knowledge, फिर why, training क्यों दी जाती है, specific job related skills के ल क्या, अगर बात करूँ, development, उसका focus है, whole work group के ओपर, training में जो हम क्या करते है, एक person को motivated कर दे कैसा result होता, management initiative, and जो development है, उसमें क्या, it result होता, inspiration coming from, जब एक person के अंदर से जो बात निकलती है, training का जो aim है, वो क्या है, current need of the job, and the individual को क्या करना, पूरा करना, current requirement है, जो उसको बस basically development की जाती है, आप इसके benefit के अगर बात करेंगे, तो benefit business को क्या benefit होगा, सबसे पहला trained worker and more efficient, जो trained worker हो जदा efficient होते हैं, दूसरा, safety का ध्यान रहेगा, क्योंकि जो trained worker होगा, तो उसके वज़ा से कोई जो है accident नहीं होगा, फिर, training, trained worker जो हो superior performance देगा, जिससे organization को बहुत benefit होगा, and training makes employees more lower, training से employee loyal होगा, क्योंकि वो satisfied रहेगा, और employees को benefit किया, सबसे पहला benefit यह है, कि training makes employee more skilled, उसको जो हो skill, वो सीखेगा, दूसरा, internal growth opportunity मिलेगी, कि वो जो हो क्या, मतलब, जैसे मालों किसी lower post से, अपर post पर जा सकते हैं, trained होगे, गलतिया कम से कम करेगा, award mistake and training enable employee to cope with the organization and the technological change, अगर training से जो है, हम उसको क्या, cope up करवाते हैं, किसे change के साथ में भी, ठीक है, आप बात और यह type of training का, अलगले तरह की training होते हैं, सबसे पहला, skill, skill training के अंदर, basically हम लोग जो हो क्या करते हैं, एक basic skill सिखाने का, जो है, जब मान लिए और, आप employee को, आपका employee है, उसको basic skill सिखाने का काम करते हैं, तो उसको बोलते हैं, क्या skill training, ठीक है, यह बिल्कुल simple lower level की, फिर एक होता है, refresher training, इसके अंदर हम क्या करते हैं, जैसे technology के अंदर क्या है, rapid change हो रहे हैं, तो उसको नई technology से अफगत करवाने के लिए, जो उसकी या, उसकी जो current knowledge में, में, increment करने के लिए, जो आप training उसको provide करते हैं, उसको बोलता है, refresher, फिर होता है cross functional, उसके अंदर हम क्या करते हैं, जब एक employee को दूसरी फिल्ड की knowledge देनी है, तो उसके लिए करते हैं, क्रोस functional training, एक होता है team training, इसके अंदर क्या कि एक person दूसरों के साथ में corporate करके काम करें, तो उसको उस लिए जो training हम उसको देते हैं, उसको बोलता है क्रेटिविटी, फिर हैगा diversity, एक employee जो अलग-लग culture के अंदर भी काम कर सके, महला cross culture में काम कर सके, उसके लिए उसको training देना, उसको बोलता है क्या diversity, फिर हैगा आपका literacy, लिटरेसी के अंदर जैसे मानलो कि उसका literacy level, जो है ability to read बढ़ाना, उसके लिए हम उसको literacy training देते हैं, और एक उते हैं कौन सा orientation, जब नए बंदे आते हैं, तो नए बंदों को जब post के बारे में बताया जाता है कि यह आपका काम है, उसके लिए उनको जो आप training देते हैं, उसको बोलता है क्या orientation training, अब बात होती है क्या area, training में किस assessment approach होती है, आपके notes के लिए, पेज हम 37 पे है, उसमें आपको मैंने बताया, इसमें assessment implementation and the evaluation, training में हम सबसे पहले जो वो क्या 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 assessment करते हैं, मतलब कि क्या training के need भी है या नहीं है, वो हमने देख लिए assess कर लिया, ठेक है, उसका objective set कर लिए training का, objective set करने के लिए हम क्य अजी के लिए हम लोग क्या करते हैं, कि training का method क्या अपने को देखना है, वो हम देखते हैं, और फिर last में क्या, हमने method select करके और training को conduct करते हैं, शुरुवात करते हैं और at the end में जा करके हम देखते हैं, कि क्या training से आमको benefit मिला भी है, नहीं, जिसके लिए हम क्या करते है, evaluation कर करते हैं ट्रेनिंग आउटकम को अगेंस क्रेटिरिया नीचे आपको मिलेगा ना जो डिजाइनिंग ट्रेनिंग प्रोग्राम उसके अंदर आपको चार स्थेप देरेखे हैं पहले दो स्थेप ऊपर असेस्मेंट का पार्ट है और जो आखरी सपर इवलिशन वो तो क्योंकि देख के इंसान सबसे जल्दी सीखता है ठीक है इसके बाद मोटिवेशन को मोटिवेट भी टाइम करते रहते हैं यह प्रिंसिपल से है जब आप टेनिंग कर रहे हो तो इन इन बातों को ध्यान रखना चाहिए इनको आपको टेनिंग के दौरा फोलो करना चाहिए तीसरा होता है कि अगर कोई behavior is rewarded तो उसको रिपीट करना चाहिए ठीक है इट विल इट पोजिटिव रिइनफोर्समेंट जो है उसको आपको देना चाहिए फिर है जी feedback फीड़एक के लिए बोला जाता है कि training जब आप प्रोवाइड करो तो क्या हातों आपको feedback देना चाहि ठीक है जी फिर स्पेर्स प्रैक्टिस एक बार बस टेनिंग दे और काम खत्म होंगा रूटीन में कुछ कुछ समय के बाद में आपको प्रैक्टिस भी करवाने चाहिए ताकि एमप्लोई जो है उसकी वो जो स्कील है वो ताजा भी रहे फिर होल लर्दिंग जब आप टेन पर कशल रहा है उसका हम एंपलोई को जो है एक open लोगा उप्रेंग करेंघा फिर को वो जो ट्रेनीग हैं ठीक करेंग और फिर इसको डेमो देगा और ऐसा काम काम करना कदेगा और ठीका बता स्को तरीका बताई और हेंडिल करेगा जो को इंडि बैंट तरीके से और आफिर में जो ट्रेइनर हो क्या करेंग, इसको बोलता है, गचाटा क्या क्या करेंगा, पर एंजक्य के बाद Size Gold आप इंस्ट्रक्षान जेती है, इस से तरीके से आपको काम करना है, इसके बाद अट एक कोचिंग, इसमे फरक यह है कि coaching में daily training होती है coaching जो हो कि it is a kind of daily training and feedback given to the employee by the immediate supervisor जो उसका immediate supervisor है वो daily उसको क्या करता है ट्रेन करता है उसको जो है feedback देने का काम करता है उसको बोलते है आप क्या coaching फिर आएगा mentoring mentoring होता है mentor mentor बोलते है जिसको आप लोग यह होता है senior managers के लिए यह word आपको ध्यान देना पड़ेगा mentor के अंदर मेंटोर के अंदर मेंटोर के अंदर करने के लिए उनको करने के लिए उसको बोलते है आप लोग क्या mentoring mentoring mentor के बाद में फिर आएगा आपका job rotation जो रोडेशन के अंदर basically training यह भी एक तरहीए training का इसमें क्या कि अलग लग functional area की knowledge दी जाती है मालब एक person जो किसी एक concern job में था किसी एक department में था उसको उस department से दूसर डिपार्टमेंट में बेचा जाता है तो उसके लिए जो होती है कि job rotations को रोडेट किया जाता है फिर कुछ है आपका apprenticeship training इसके अंदर basically क्या होता है जैसे कारपेंटर हो गया ठीक है यह plumber हो गया तो उनके साथ में ना उनके कुछ साथ में छोटू भी रहते हैं जो उनके अंडर रहके काम सेखते हैं तो उसको बोलते हैं आप लोग क्या apprenticeship training इसके बाद एक कमेटी assignment कमेटी assignment के अंदर basically क्या होता है कि एक कमेटी बनाते है ठीक है उस कमेटी का काम जो है वो क्या रहेगा कि वो कमेटी problem solve का का काम करेगी और जिन लोगों को training देनी है तो उनको आप उस कमेटी का member बना दोगे और वहाँ पे वो decision making या problem को solve करने का solution situation डूणने का कम सीखते हैं उसको बोलते हैं आप लोगो क्या committee assignment फिर है जी कुछ आपके off the job, off the job के अंदर सबसे पहला जो आता है वो है आपका क्या vestibule, vestibule के अंदर आप क्या करते हैं कि जब आप actual work देखो, off the job के अंदर real में काम नहीं हो रहा है ठीक है आप जो real आपके कहीं पर training दे रहे हैं तो उसका off the job बोलेंगे इसके नहीं सबसे पहले हैं का vestibule, vestibule के अंदर क्या होगा, एकदम similar condition बना दे जाएगा, जैसे real में जैसे काम होता है, वैसी condition बना दे जाती है, तो उसके लिए जो training प्रवाइड़ी की जाती है, वो है आपका vestibule, जैसे real time म पर एकदम office बना दिया जाएगा, वही files, सब कुछ में जो है वहां रख दी जाएगी, और फिर एक employee को बोला जाएगा, वहां पर जब सिखाया जाए employee को, तो उसका बोलता है vestibule, तो जैसे महां लोग plane ऊड़ाना सिखाना है, तो उसके लिए या फिर laboratory testing होती है, तो वहां पर कैसे काम होता है, तो उसके लिए पहले एक खाका बना दिया जाता है, ठीक है, और वहां पर जाके उसको simulate करवाए जाता है, कि उसी वही ऐसी situation मिलेगी आपको रियल टाइम पे, ठीक है, तो इस situation आपको कैसे काम करना है, तो उसके लिए training दी जाता है, उसको बोलता है, फिर आपका role playing, role playing के अंदर basically क्या करता है, यह भी method जिसके अंदर एक person जो है, interact करता है, realistic behavior से, इने imaginary situation, एक imaginary situation create की जाती है, और उसके अंदर एक employee कैसे behave करेगा, तो उसको realistic situation से इसको deal करवाए जाता है, तो उसको बोलते है क्या role playing, फिर एगा जिए lecture method, जिसके अंदर एक person का lecturer वो क्या करेगा, वो instructions को जो है, direct method होता है, instruction का, तो वो क्या करेगा, लोगों को lecture देके जो है, उनको train करने का काम करेगा, फिर होते है कुछ conference, conference के अंदर basically trainer जो है, वो एक lecture को deliver करेगा, और special बात यह है कि वो उनके doubt को भी क्या करेगा, invite करेगा, और उनकी जो doubt है, उनको सा conferences में या फिर का discussion में, इसके बाद होता है जिए आपका program instruction, इसके अंदर जो है, यह क्या होता है, कि जो subject matter है, उसको एक sequence के अंदर जो है, हम लोग क्या करते है, समझते हैं, तो उसको बोलते है आप लोग क्या program, इसके अंदर क्या होगा, जैसे पहरे simple काम सिखा जाएगा, फिर थोड़ा मुश्किल, इसको बोलते हैं, आप लोग क्या program instruction, फिर रहाएगा आपका virtual organization, यह फिर क्या e-learning, मालब live, यह इसमें बसे एक बाद ध्यान दगना है, कि जो आपके live audio video discussion के through, जो आप यह काम करते हो, मालब a virtual classroom, employee special collaboration software to enable multiple remote learner using their PC or laptop to participate in the live video and the visual discussion, communicate via written text or learn via content, such as power management, PP PPT हो गया, इनके through जब आप उनको क्या करते हैं, इसको बोलते हैं, वर्चोल organization, इसके बाद है, आपका आखरी जो होता है, वो है, आपका behavior experience training, इसके अंदर basically जो है, वो क्या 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 था है, उनके behavior को सिखाने का क्या क्या था है, आपको जो है, एक्शल वर्क पे या evaluate भी करते हो, कि आपने जो उनको training दिया, उसका कोई फायदा भी हुआ या नहीं हुआ, अब आप evaluation जो है, वो कब करते हो, मला training का फायदा हुआ या नहीं हुआ, इसको चेक करते हो, तो उसके लिए आप लोग जो है, वो तीन तरीके से करते हो, सबसे पहले before training आप देखते कि जो है, पांच तरीके, इसका सिर्फ नाम नाम याद करके जारा है, जैसे आपका reaction, learning, job, behavior, organization, and the ultimate value, इसके बाद आता है यह आपका executive development, अगर बात करूंगा, executive development का, तो इसके अंदर क्या है, कि हम executive, महलब एक जो हमारे managerial level के लोगों को जो आप training दे रहे हैं, तो वो generally part होत ability to understand and interpret the knowledge in a useful way, तो development is different from training, development जो वो training से कहा है, अलग है, ठेक है, development जो वो training से कहा है, जी, अलग है, in that, it is often the result of experience and the maturity that comes with it, ठेक है, इसके अंदर ज्यादा maturity की बात कियते हैं, और यह future के लिए होता है, ठेक है, it is possible to train most people to drive a vehicle, अब यह एक example से सारा खानी सेट हो जाएगी, आप एक person को train कर सकते हो कि आपको vehicle कैसे चलाना है, computer कैसे चलाना है, कैसे radio को assemble करना है, however development में क्या सिखा जाता है, in such area, is judge करना सिखा जाता है, what is right and wrong, taking responsibility for the result, thinking logically, understanding cause and the relationship, synthesizing the experience to visualize the relationship, improving communication skill, etc, यह काम जो सिखा जाता है, यह किस पे सिखा जाता है, यह आपका development में सिखा जाता है, तो training training एक बहुत ही छोटा पार्ट होता है, जिसके अंदर एक छोट सी skill सिखाने है, मनलों उसके लिए training का प्रावदान होता है, लेकि development के अंदर का overall जो अब जब हम बात करते हैं, तो उसके लिए development की बात की जाती है, तेक है, अब दोनों के अंदर क्या difference है, तो यहाँ पे जो training का time frame के अगर बात करें तो वो short term के लिए है, जबकि development जो है, वो long term होती है, प्रोसेस की बात करें, training में क्या एक specific skill, जो है, related job आती है, जबकि development के अंदर बात करें, it aim to improve the total personality of an individual, goal की बात करें, तो training के अंदर basically क्या, meet current requirement of a job, training जो है, वो only current requirement जो है, जो है, जो है, मीट करन करते हो, performance appraisal करके, course benefit analysis, या passing the test of certification, इसके तो आप देख सकते हो, कि training का फायदा हुआ है, नहीं हुआ, जबकि development में, qualified people available when needed, promotion from within possible, HR based community advantage, इन से जो है, आप उसकी effectiveness को measure करते हो, आप आता है जी, एक person को जब आप क्या करोगे, उसको आप develop करोगे, ठेक है, तो आप उसको क्या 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 चीजे सिखा होगे, decision making skill सिखा होगे, interpersonal skill सिखा होगे, लोगों से कैसे behave करना है, job की knowledge दोगे, organization की knowledge दोगे, general knowledge दोगे उसको, और specific individual need क्या करोगे, इसकी पूरा करोगे, अब इसके लिए ना, अलग जब आप उसको, जैसे मानलो, आपने decision making skill सिखानी है, तो वो कैसे कैसे सिखा होगे, तो उसके अलग अपने method है, तो सबसे पहला जो method आता है, आपका decision making skill, मालब main job जो है, यहाँ पे manager का, is to make both the strategic and the routine decision, ठेक है, his ability to take effective decision can be enhanced by developing the decision making skill through various techniques, तो सबसे पहले number पे आप जो है, जब आप development की बात करने हैं, तो आप अपने employee को जो है, वो क्या सिखाना चाते हो, मलब एक employee को अगर develop करना है, तो उसके अंदर आप decision making skill, जो है, वो आप उसमें inbuilt करवाना चाते हो, तो उसके लिए आप कैसे करोगे, एक person को decision making skill, आप कैसे सिखा होगे, तो सबसे पहले number पे उसमें आता है, इन basket, इन basket के अंदर हम basic लिए क्या करते है, हम priority को, जो सरे काम आ गया, तो उसमें से किस काम को पहले करेगा, ये चीज को decide करवाना, इसमें decision making करवाने के लिए, जो training method दिया जाता है, उसको बोलते है, in basket, मलब एक basket के अंदर, कई सारे काम की परचे डाल दी जाएंगी, या कई सारे paper देंगे, और बोलेंगे, इसको arrange करो कि आपक to solve, उसको एक बिजनस problem दी जाएगी, और उसको बोले जाएगा, कि आप बताईए, आप इसको कैसे solve करेंगे, उसमें भी एक employee को decision making का काम सेखा जाएगा, कि इस concern, जो ये problem है, इस problem को आप कैसे solve करेंगे, ठीक है, आप decision लीजिए, तो उसके लिए होता है, क्या होता है, क्य business game, इसके अंदर basically क्या होता है, actual business situation एक create की जाती है, और उसके अंदर बोले जाता है employee को कि आप बताओ, मानलो, जैसे इसमें ना क्या अलग अलग organization के लोग होते हैं, ठीक है, तो वो मिल करके, जो है, वो क्या करता है, business games करते हैं, ठीक है, और इसके अंदर वो ये देखते ह कि मानलो कोई problem है, जैसे price level में change हो गया, ठीक है, या फिर मानलो production volume जो है, वो क्या करना आपने बढ़ाना है, तो उसके लिए जैसे, आप उसमें कैसे decision लेंगे, ठीक है, या inventory level कम रखना है, तो उसके लिए कैसे decision लेंगे, तो उसके लिए जो हो business games करवाई जते हैं, ये भी relations को maintain करवाने के लिए basically interpersonal skill भी सिखाई जाती है, उसके अंदर उसको role play करवाया जाता है, ठीक है, real situation के साथ में उसका एक imaginary role play करवाया जाएगा, कि जी आप इस, उसमें कैसे behave करोगे, आप कैसा role play करोगे, उसके अंदर वो, या फिर sensitivity training हो गया, इसके अंदर हम क्या करते हैं, कि group interaction करवाते हैं, उसके थूरू हम बताते हैं कि आपको इस group के अंदर जो है कैसे behave करना है, तो उसके लिए जो, उसको मतलब skill सिखाना, कि जब आप social interaction करेंगे, तो उसके लिए उसको बोलते हैं कि interpersonal skill, इसके बता job की knowledge देना, आप employee को job की knowledge कैसे कैसे देंगे, तो job के बारे म on the job experience, तो वो जब reality के अंदर देखेगा, कि हाँ ये काम है, तो वो उसको देखके observe कर लेगा, तो उसको बोलते है कि job knowledge, इस सरी के से भी job knowledge दी जाएगे, दूसरा है behavior modeling, इसके अंदर क्या किया जाएगा, कि हम क्या करते हैं, ये क्या approach है, ये behavior modeling जो है, ये third approach है, उसकी, उप modeling करने का काम किया जाता है, ठेके न, job की knowledge कैसे थे हैं, वो पहला तो हो गया, on the job, ठेके, job पे ले जाओ, दूसरे number पे हैगा, क्या, coaching, coaching दे करके, मतलब इसके अंदर basically क्या है, in coaching training is placed under a particular supervisor, एक supervisor के अंदर उसको डाल दिया जाएगा, who acts as a instructor and teach the job knowledge and skill to the trainee, और वो जो person है, वो coach जो coach रहेगा, उसका, वो उसको coaching देगा, एक concern job के बारे में, उसको बोलता है coaching, और एक होता है under study, under study के अंदर basically जो है, वो क्या होगा, कि एक superior है, कल को अगर वो superior जो होना है, उसें retire होना है, ठेके, तो वो क्या करेगा, वो पहले देख लेगा, कि मेरा successor कोन होगा, तो उसक बोलता है, आप लोग क्या, under study, तीन तरीके से जो है, वो उसको आप लोग जो है, जोब की knowledge देते हैं, फिर आप उसके अंदर क्या, और कौन सी skills सिखाएंगे, organization की knowledge देनी है, आप organization knowledge के लिए आप job rotation करवा, job rotation के अंदर आप उसको अलग-लग job के अंदर बेशते रहते हो, ज organization की problem को solve करने का काम करता है, तो उसको उसके अंदर डाल दिया जाएगा, तो उससे उसको क्या होगा, कि अलग-लग department को कैसे manage करने है, तो वो skill उसके अंदर आ जाएगी, फेरे जी आपका journal knowledge के अंदर आप उसको special courses भी करवा सकते हो, special meeting का इससा भी करवा सकते हो, जहां पर देखे का meeting के अंदर कैसे dismaking हो रही है, special reading जो है वो भी करवा सकते हो, जैसे अलग-लग journals उसको provide करवा देना, thesis देना, यह सब, तेक है, उसके तुरू आप उसके अंदर journal knowledge increase कर सकते हो, फेर जी आपका specific individual need, specific individual need के अंदर basically क्या, कि जैसे special project के उपर आप उसको बेज़ दोगे ठेक है, कोई project चल रहा है, आप कल को उसने वही चीश सीखनी है, तो आप उसको actual project के उपर बेज़ दोगे और बोलोगे जी यह project चल रहा है, आपको कल को यही काम सीखना है, तो आप देखो कि काम actual में करना क्या से होता है, फिर होता है आपका committee assignment, committee assignment के अंदर क्या add of committees हो नह ठेक है, इसके अलावा, other of the method जो है, वो बता रहे कुछ, like conferences हो गया, humanization को मैंने, maintain करने के लिए, lecture आपको मैंने बता दिया, group discussion हो गया, एक उदर program instruction, इसके अंदर basically जो हो क्या होता है, program instruction के अंदर, इसमें, it is based on certain behavior laws के उपर यह काम करता है, इसके अंदर basically reinforcement होगा, यह ध्या जो है, P.I.E. का program instruction technica is that, it offer immediate feedback on whether the trainee has answered the question correctly और not, उसको बोलते हैं, आप लोग क्या, programmed instruction, ओके, हाँ जी, लो जी, यह chapter अपना training भी complete, और आज का आखरी chapter जो है, यह वो replacement chart वाला, यहाँ होगे है, गलती से, लो जी, एक मिनुट को, यह है, यह गलती से न, यहाँ पे, chapter number 5, आपकी book के अंदर दे रहे है, chapter number 5, जो है, वो है, आपका succession planning का, आप succession planning basically क्या होता है, अगर मैं बात कर सक्सेशन planning का, तो हम बोलते हैं, क्या succession planning के बारे में, the absence of the succession planning, अगर आपको यह नहीं पता, जैसे मालब top, succession planning किस के लिए होता है, top positions के लिए, top position कल को जो होती है, उसको बोलते है, succession planning, कि कौन person जो है, वो उसको क्या करेगा, succeed करके उस position के वोपर पहुचेगा, कौन successor बनेगा, उसके लिए जो planning की जाते है, उसको बोलते हैं, क्या succession planning, अगर आपना succession planning नहीं किया, और जो top level का बंदा छोड़ के चला गया, तो भाई, तुमारे तो यह, पूरी उस command जो है, वो संभाल ले, ओके, तो उसको बोलते है, succession planning, इसमें, succession planning is the process, यह एक process है, जिसमें हम ensure करते है, suitable supply of the successor, for current and future senior, और key job assigning for the business strategy, so that, ताकि, the career of the individual can be planned and managed to optimize the organization need and the individual aspiration, ओके, तो उसको बोलते हैं, आप लोग का succession planning, जो purpose है, succession planning का है, is to identify, succession planning में हम क्या करता है, identify करते हैं, develop करते हैं, people को, logo को, to replace the current job holder in the key position, जो key position के ओपर लोग बैठे हैं, जो बड़े बड़े top position में जो लोग बैठे हैं, कि कल को, अगर उनको क्या करना है, आपको replace करना है, तो उसके लिए succession planning की जाती है, through succession planning, company assure a steady flow of the internal talent, internal talent को यह company जो है, वो लेके जाती है, ठीक है company के बंदे, जो company को लगता है, कि यह लोग जो है, वो आगे जा सकते हैं, तो fill the important vacancies, succession planning encourage करता है, hiring from within, यह generally बात करता है हमेशा, कि आप company के अंदर के लोगों को जो है, वो क्या करो, top position भी लेके जाओ, and create a healthy environment, जहांपे employee, जहांपे employee को यह भी लगे कि हाँ, बाकी employee को भी ल position आईगी, तो किसी बाहर के लोगों को लिख आएगी, तो generally यहांपे company का, यही system रहता है, कि जब कोई position खाली होती है, तो company वहांपे अपने बंदों को जो है, दिखरूट करने की सोचती है, ठीक है, sir बोलता है, it helped in identifying the humorous shortage and the skill shortage before opening occurs, thereafter, it become easy to groom दा, इसलिए यह जरूरी है, कि हम पहले से groom कर दे qualified candidate को for the future vacancies के लिए, organization is thus assured of the continuity of the operation and the better qualified incumbent, इसके लिए हम लोग जो क्या करता है, रिप्लेस्मेंट चार्ट के अंदर हम यह देखते है कि कौन बंदा किसको रिप्लेस्मेंट कर सकता है, जैसे मालो A एक superior है, यह कल को रिटायर होना है, तो इसके अंदना ती career planning, और एक होता है क्या, succession planning, लगबग जो है, succession planning, succession planning जो है, वो क्या है, same है, बस succession planning जो हाईre level के लोगों के लिए और जो carry planning है, वो सब जो की लिए, वहाँ पे सब जो के employees की बात की जाती है, आक्चुल मे succession planning is the part of the career planning, यह धिए धिया सब्लेस्मेंट का किसके लिए की position at the higher level के लिए जबकि career planning covers executive at all the level including the high skilled employee and the operative career planning by its very nature include the succession planning career planning के अंदर ही आपका succession planning आता है अब एक word है succession management succession management जो हो basically क्या यह एक alternative approach है ठेक है इसको use के आज़ा है examine करने के लिए existing managerial talent को in light of future competency and future business need and challenges basic purpose was succession management is to ensure that the right talent is available when needed and that appropriate development experience are provided at the higher level employee इसका मलब यह है कि जब कभी भी top position खाली हो तो उस top position पे हमा पे एक बंदे को बिठाने के लिए पहले से हमारे पास में एक बंदा तयार हो पहले से वो groomed हो well groomed हो ताकि जैसे वो position खाली हो तो हमको परिशान ना होना पड़ेगी आब वहां पे किसको लेके जाएं तो पहले से हमारे पास सारा जो है प्लैन होना चाहिए उस तीस को पहले से सोच के रखना उस person की उस successor की पहले से उसको training provide करना उसका development करके रखना वो सब आते हैं किसके अंदर आपके जो पर लगने के लिए कितने बंदों की जूरत है यह किस person की requirement है तो पहले से आप वो डिसाइडी करते हो फिर आप identify करते हो potential successor कौन हो सकता है कौन बंदा है जो पोस्त के ओपर जो है वो लग सकता है ठीक है वो आप डिसाइडी करते हो और उसके बाद आप क्या करते हो जब आपने डिसाइडी कर लिए यह बंदा है जैसे मैंने आपको बताया ना कि जब रतन डाटन रिटायर होना था तो उसने जो है वो नडेला को जो है अपने साथ में रखा सोरी साइरस मिस्ट्री को साइरस मिस्ट्री को रखा ना साइरस मिस्ट्री को रखा हाँ साइरस मिस्ट्री को अपने साथ में रखा ठीक है ख़़ी दिनों तक रखा उसको ताकि उसको ग्रूम कर दिया पहले से कि कल को अगर वो रिटायर होगा तो उसके जगा पर यह बंदा जो है वो क्या लग जाए तो हम क्या करते है फिर उसको coaching देते हैं उसको coach करते हैं और साथ में groom करते हैं उस star को और जैसे ही हो क्या होगा retirement के time पर जो है उस person को जिसको हमने पहले से त्यार करके उसको वहाँ पे लगा देते हैं और secure करते हैं इसमें कि top management commitment and support और इसके लिए top management and commitment support बहुत जरूरी है अगर वो नहीं होगा तो फिर succession planning हमारा पूरी तरह से क्या हो जाएगा मोटा मोटी बात एक गुम क्या रही है कि कल को अगर मान लो को एक concern जो key job है जो top level की job है अगर वो खाली होती है वो vacancy अगर वहां पे होती है लो जी पांच चेप्टर हमारे जो है वो complete हो गए है अब रहे गया च्छटा छे से लेकर आगे के 11 तो वो करेंगे हम हमारी next class में अभी के लिए आप पांच चेप्टर कीजिए तैयारी पर लग जाओ बढ़ी है वाली एक दम ठीक है ना हाँ जी लेक्टर कैसे लगा कमेंड़ करगा जरू बताइए गा अच्छा लगा अच्छा च्छा कमेंड़ किजिएगा कोई कमी लगी है तो वो बह nous बताइए गा और को video अच्छी लगी हो तक लाइक भी कीजिए और अपने दोस्तो्तों के झाल झाल